हाउल ये एक 2015 की डिरेक्ट वीडियो ब्रिटिश मॉंस्टर फिल्म में डिरेक्टिड बाई पॉल हायट एक ट्रेन की उपर जंगल के डेड़ जोन में एक क्रिचर के द्वारा हुए हमले की ये कहानी है पूनम की रात को 12 बजे एक ट्रेन लंडन से निकलती है वो ट्रेन जब जंगल के एक डेड़ जोन में पहुँचती है तो वहाँ पर एक हिरन से वो टकराती है अब ट्रेन पट्रे से ना उतर जाए इसलिए ट्रेन के ड्रैवर टोनी तुरंत ट्रेन का ब्रेक्ट दबा देते हैं अब वो हिरन ट्रेन के पईयों में फस चुका होता है उसे निकालने के लिए टोनी ट्रेन से नीचे आते हैं और उसके उपर एक क्रिचर के द्वारा हमला होता है अब इसके बाद उन सब पैसेंजर्स का क्या होता है, वो क्रिचर कौन है, क्यों वो उस पर हमला करता है, वो क्रिचर कैसा दिखता है और क्या वो पैसेंजर्स बच पाते है या नहीं, वहाँ से निकल पाते है या नहीं, ये सब तो आपको फिल्म में देखना पड़ेगा जैसे कि Kate, Matthew, Billy, Nina, Paul, Jed, Jenny, ऐसे धेर सारे अलग-अलग करेक्टर्स हमें फिल्म में दिखाये गए हैं। इन सभी करेक्टर्स को अलग-अलग शेड दिया गया है, उनका अलग-अलग सोभाव फिल्म में हमें दिखाया गया है। और जब इन सभी करेक्टर्स से हमें इंट्रेड्यूस कराया जाता है फिल्म के शुरुवात के 30 मिनिट में, वो पार्ट मुझे फिल्म में बहुत पसंद आया। ट्रेन के ड्रैवर के उपर जब हमला होता है उस क्रीचर के द्वारा, यहां तक तो फिल्म बहुत बढ़िया तरीके से डिरेक्टर ने हमारे सामने रखी है। इसके बाद भी फिल्म के एंडिंग तक फिल्म मुझे ठीक लगी, मतलब जिस परकार से हमें बीच-बीच में डराने की कोशिश की है, उस क्रीचर को जब हम एक्स्प्लोर कर रहे होते हैं कि आखिर वो क्या चीज है, किस चीज के दोरा यहां पर हमला हो रहा है, वो प्रेलोग उतने बढ़िया तरीके से लिखे गए हैं, कई सारे सीन्स ऐसे हैं फिल्म में, उन सीन्स पर वो क्रेक्टर जिस परकार से रियक्ट करते हैं वो हमें बिल्कुल ही इलोजिकल लगता है, मतलब अगर हम अपने आपको उस जगह पर रखे तो बिल्कुल ही हमें ऐस लगता है कि यार ऐसे थोड़ी ना ऐसी कंडिशन में ये करेक्टर ऐसे कैसे बोल सकता है और जिस करेक्टर को यहाँ पर एक थोड़ा सा निगेटिव शेड दिया गया है, आप वो कौन है वो आप फिल्म में ही देखिए, वो करेक्टर भी जिस परकार से उसको शेड डिरेक्टर देने में बिल्कुल नाकामयाब रहे हैं, अब देखिए ट्रेन टू बुसान, बिल्कुल अब वो तो उसके बाद आई है ट्रेन टू बुसान, लेकिन वहाँ पर जिस करेक्टर को निगेटिव शेड दिया गया है, उसे देखकर रियली हम नहीं आई, करेक्टर से हम उतना बढ़िया तरीके से जुड़ते नहीं हैं, बहुत सारे करेक्टर सामें कुछ जगव उपर बिल्कुल ही इलोजिकल लगने लगते हैं, जिस प्रकार से वो रियक्ट करते हैं इन सब बातों के उपर, निगेटिव करेक्टर है, वो भी बिल इंडर्शिप कॉलिटी उसमें कही पर भी नजर नहीं आती कि वो सबको बचा रहा है, वो बात एकदम अंदर से हमें फील नहीं हो पाती है, कि वो यहां पर सबको बचा रहा है, तो ये इस फिल्म की कमी मुझे लगी कि ठीक तरीके से क्रेक्टर से हमारे सामने रखे नहीं गये हैं, बाकी रही बात उस क्रिचर की, थ्रिल की, तो हां कुछ जगव पर थोड़ा सा हम डरते हैं, दूसरी बात है, ग्राफिक वाइलस इस फिल्म में धेर सारा दिखाया गया है, और वो काफी बढ़िया तरीके से जो मेकप आर्टिस्ट का वर्क है, विजियल्स भी का सबसे बड़ा माइनस पॉइंट है, अगर केरेक्टर्स को हम छोड़ दे, तो टेकनिकल लेवल पर ये फिल्म काफी स्ट्रॉंग लगती है हमें, जिस प्रकार की सिनेमेटरफी है, जो विजियल्स हमें जिस प्रकार का है, वो सब बाते काफी बढ़िया मुझे लगी, त तो टेकनिकली ये फिल्म काफी स्ट्रॉंग है, बस कारेक्टर्स ठीक तरीके से यहाँ पर लिखे नहीं गया है, और डिरेक्शन भी मुझे उतना स्ट्रॉंग यहाँ पर नहीं लगा, लेकिन अगर ओवर ओर फिल्म की हम बात करें, तो फिल्म हमें उतना डिसपॉइंट भी नहीं करती है, जैसा कि मैंने आपको पहले बताया, फिल्म के शुरुआत की जो 30 मिनिट है, वो मुझे काफी पसंद आए, और उसके बाद भी जिस प्रकार से उस क्रीचर को हमारे सामने रखा है, जो विज्योल्स है, जो टेकनिकल बाते हैं फिल्म की, वो हमें काफी इ आते हैं, तो बिल्कूल ये फिल्म आप देख सकते हैं, और एक डारेक्ट वब वीडियो फिल्म की दुरुष्टी से अगर हम इस फिल्म को देखे तो काफी बढ़िया ये फिल्म है, काफी इंप्रेस करती, ये फिल्म इसमें कोई शक नहीं है, मैं इस फिल्म को रating जेहिन बंदे मातरम